Good morning students, I am Tarnat Yagi, I am your KG teacher. Today I am going to teach you about math. Today my topic is add sums. आज हम add के sums करेंगे, यानि कि plus के sums, 1, 2, 3, 3 digits तक हम कर चुके हैं, आज हम 4 digits के करेंगे. ऐसे ही 4 digits के भी करने हैं. सबी बच्चे ध्यान से देखेंगे कैसे करेंगे, लाइन ड्रो करके. क्या है ये 4, तो हमें कितनी लाइन ड्रो करनी है, 4. 1, 2, 3, 4. 4 के नीचे क्या है, 2. तो कितनी लाइन ड्रो करेंगे, 2. 1, 2. अब इनको count करेंगे. 1, 2, 3, 4, 5, 6. क्या लिखेंगे हम यहाँ पर? 6. 4 प्लस 2, 6. Next. ये क्या है? 3. 3 की लाइन, 3 के उपर ही ड्रो करेंगे. 1, 2, 3. ये क्या है? 3. 3 की लाइन भी 3 के उपर ड्रो करेंगे. 1, 2, 3. 3. अब count करेंगे इसको. 1, 2, 3, 4, 5, 6. क्या लिखेंगे हम यहाँ पर? 6. 3 प्लस 3, 6. अब जैसे मेरे पास 3 चोकलेट है और मेरी फ्रेंड के पास भी 3 चोकलेट है. तो कितनी हुई टोटल उन दोनों को प्लेस करेंगे? 3 प्लस 3, 6. Next, क्या है यह 2? 2 की लाइन यहाँ, 2 के उपर ही ड्रो करेंगे. 1, 2. यह क्या है? 2. 1, 2. अब इनको count करेंगे. 1, 2, 3, 4. क्या लिखेंगे हम यहाँ पर? 4. 2 प्लस 2, 4. Next, देखेंगे क्या है यह 5? 5 की लाइन यहाँ पर ड्रो करेंगे. 1, 2, 3, 4, 5. यह क्या है? 3. 3 की लाइन यहाँ पर ड्रो करेंगे. 1, 2, 3. अब इनको count करेंगे. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. क्या लिखेंगे हम यहाँ पर? 8. 5 प्लस 3, 8. ऐसे ही यह. Next, सम्स करेंगे. क्या है यह? 6. 6 लाइन ड्रो करेंगे. 1, 2, 3, 4, 5, 6. यह क्या है? 2. 1, 2. अब count करेंगे. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. क्या लिखेंगे हम यहाँ पर? 8. 6 प्लस 2, 8. Next, क्या है यह? 4. 4 की लाइन, 4 के उपर ड्रो करेंगे. 1, 2, 3, 4. यह क्या है? 3. 1, 2, 3. अब इनको count करेंगे. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. क्या लिखेंगे हम यहाँ यहाँ पर? 7. 4 प्लस 3, 7. Next, क्या है यह? 2. 2 की लाइन, 2 के उपर ही ड्रो करेंगे. 1, 2. यह क्या है? 2. 1, 2. अब count करेंगे. 1, 2, 3, 4. क्या लिखेंगे हैं यहाँ पर? 4. 2 प्लस 2, 4. Next, क्या है यह? 7. 7 लाइन ड्रो करेंगे. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. यह क्या है? 2. 1, 2. अब इनको count करेंगे. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. क्या लिखेंगे हम यहाँ पर? 9. 7 प्लस 2, 9. तो आपको ऐसे ही यह sums homework में करने हैं. यह 4 sums. 1, 2, 3, 4. जैसे मैंने यह 2 sums कराए हैं 4 डिजिट के. ऐसे ही यह आपको 4 sums homework में करने हैं. ऐसे ही line draw करके और count करके. और writing neat and clean. क्योंकि writing के भी marks लगते हैं. मैथ की notebook में करना है. यह आज का आपका homework है. एड़ संस 4 डिजिट के. ओके? थैंक यू.